दुमका के सिकारी पड़ा कॉलेज मैदान में भारतिय जिन्ता पाटी के परतन यात्रा के तहथ परतन सभा का आयोजन किया गया जिसमें प्रदेश मंत्री बिधान सभा प्रभारी रविकांत मिस्रा समेत कई नेता सामील हुए इस दौरान भाजपानेता जेमें पर जम कर बरसे और कहा कि जारखन में परतन लाना है क्योंकि जेमें कॉंग्रिस की गरबंदन सरकार पीछले पांच सालों से जारखन को लूट रही है यहां के लोगों के साथ जो वादा किया था वो वादा पूरा नहीं किया युवाओं को छलने का काम किया है नमस्कार आपका स्वागत है अभी मैव सिकारी पाड़ा परखन के कॉलेज मैदान में यहां पर भारती जन्ता पार्टी की और से एक सबा का आविजन किया गया है और यह सबा परिवर्तन सबा है रामगाड काठी कुन होते वे सिकाली पड़ा पहुचेगी इस दोरान भारती जन्ता पार्टी के तमाम प्दाधिकारी मोजूद रहेंगे और सभा को संबोधित करेंगे आई बात साथी जो बेचारत अपना परिवार चलाने के लिए ट्रेक्टार करीदा है प्रदान मंत्री आवास के लाभूप को प्रेक्टर से बालों पहुंचाता है तो उसके पीछे पूरे थैने की पूलिस लग जाते हाथ दोकर कि कैसे हो साले को पकड़ो और थाना में उसका गाड़ी लगवाओ उससे लेकर चला जाता है कोई तो उसके पीछे पढ़ने वाला झालों